नमस्कार, मैं doctor Sanjay Garg, consultant urologist and andrologist, Manipal hospital Ghaziabad. आज हम बात करेंगे कुछ ऐसी बीमारियों की जो समाज के एक विशेष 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 तबके में होती है। विशेष तबके का मतलब है मेरा महिलाओं से है। और ये देखा गया है कि ज़्यादातर महिलाएं आज भी घर में ही रह के अपनी बीमारी को दबाकर इस चीज़ को डिस्कस नहीं करती हैं। हाँ, ये ज़रूर है आने वाले समय में या कुछ पिछले समय से जागरूकता बढ़ी है, लेडीज़ आके डिस्कस करती हैं, इलाज कराती हैं, लेकिन फिर भी उनके लिए समझना ज़रूरी है कि अगर कोई भी तकलीफ़ वो महसूस करती हैं या कुछ ऐसी बीमारी होती है तो वो तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करें। तो आज की बात रहेगी Female Urology से संबंधित यूरोगायनेकोलॉजी। क्या-क्या बीमारी ऐसी होती हैं जो ज़्यादातर हम देखते हैं कि स्पेशली फीमेल में होती हैं। कुछ ऐसी कॉमन बातें हैं जो दोनों में मिलती हैं, जैसे कि यूरिन इन्फेक्शन वगैरह हुआ, यूरिन इन्फेक्शन, स्टोन या कुछ और बीमारियां तो आदमियों में भी और औरतों में भी होती हैं। लेकिन कुछ बीमारियां जो ज़्यादातर लेडीज़ में ही होती हैं या स्पेशली लेडीज़ में होती हैं, आज उनका डिस्कशन करेंगे। एक बीमारी है leakage of urine, urine incontinence. Urine incontinence तो खैर वैसे दोनों में मिलता है, आदमियों में भी औरतों में भी, लेकिन ये औरतों में ज़्यादा देखी गई है और ख़ास तौर से इसमें स्ट्रेस यूरिन इनकंटिनेंस, जो कि खांसी, जैसे कि हम पेट पे दबाव पड़े किसी भी तरह से, खांसी के साथ पड़े, छींक आने पड़े, सडनली उठने से पड़े, तो ये स्ट्रेस यूरिन इनकंटिनेंस है। ये ज़्यादातर लेडीज़ में इसलिए होता है क्योंकि आफ्टर चाइल्ड बर्थ हमारे शरीर का निचला भाग, मांसपेशियाँ थोड़ी ढीली पड़ जाती हैं। बच्चे, बच्चा पैदा होने के बाद में जो पेशाब की थैली है और यूट्रस है, इन सब का थोड़ा एंगुलेशन बदल जाता है, जिसकी वजह से ज़रा सा ही पेट पे दबाव पड़ने से यूरिन लीक करती है। तो इसको बोलते हैं स्ट्रेस यूरिन इनकंटिनेंस। शुरू शुरू में अगर ये बीमारी शुरू शुरू में देखी जाए तो मेडिसिन से कंट्रोल हो सकती है, और लेकिन अगर ये ज़्यादा हो जाए तो इसके लिए हमें कुछ सर्जिकल ऑप्शन पे जाना पड़ता है, जो आज की डेट में बहुत अच्छे ऑप्शंस हैं और जिससे हम इस बीमारी को क्योर कर सकते हैं। इनकंटिनेंस और भी तरह की होती है, जैसे अर्ज इनकंटिनेंस, जिससे मैं एकदम पेशाब लगा वॉशरूम तक नहीं पहुंच पाना, यूरिन लीक कर जाना, या कंबाइंड इनकंटिनेंस, दोनों की मिक्स्ड स्ट्रेस भी है और अर्ज भी है। एक विशेष जो Female Urology के अंदर आता है उस बीमारी की हम बात करेंगे जो ज़्यादातर चाइल्ड बर्थ के बाद में ओल्ड एज में जैसे जैसे शरीर हमारा बढ़ता है, मांसपेशियां कमज़ोर होती हैं, उसके बाद होती है, और वो है यूट्राइन प्रोलैप्स की, यूट्राइन या वजाइनल प्रोलैप्स। प्रोलैप्स का मतलब है हमारे गुप्तांग शरीर से बाहर आना या नीचे की तरफ लटकना।
इसकी डिफरेंट ग्रेड होती है, यानी कि अगर वो बहुत ही हल्का अपनी जगह से माइग्रेट किया है, नीचे की तरफ आया है, तो उस हिसाब से ग्रेडिंग होती है, अर्ली लेट स्टेजेस बनती हैं। कभी-कभी तो ऐसा भी होता है कि हमने देखे हैं कि लेडीज़ ध्यान नहीं देती हैं या संकोच के कारण से कांटेक्ट नहीं करती हैं और उनका गुप्तांग काफ़ी हद तक या पूरा का पूरा बाहर आ गया है। बहुत परेशान होती हैं लेकिन किसी से डिस्कस नहीं करती हैं और इस समस्या को झेलती रहती हैं। इससे उनको बहुत समस्या रहती है, नीचे की तरफ हमेशा दबाव, खिंचाव रहता है। साथ में अगर वो जब वो गुप्तांग नीचे की तरफ आ रहा है तो अपने साथ में वो पेशाब की थैली को भी खींच लेता है, पीछे से गुदे के रास्ते को भी खींच सकता है। तो इससे क्या होगा, पेशाब की तकलीफ बढ़ जाएगी, पेशाब उनको एक बार में पूरी नहीं होगी। कई बार तो ऐसा भी देखा गया है या बताते हैं कि भाई उनको अपने शरीर को पहले अंदर से पुश करना पड़ता है तब जाके वो पेशाब कंप्लीट कर पाते हैं। इसी तरह से लैट्रिन की दिक्कत भी होती है। तो ऐसी कभी भी कोई समस्या महसूस करें, और ये ज़्यादातर होता है चाइल्ड बर्थ के बाद में, मल्टीपल चाइल्ड बर्थ के बाद होता है, लेकिन अगर ये किसी भी समय ऐसा कोई भी व्यक्ति, ऐसी कोई भी लेडी ये महसूस करे कि उसको ऐसा लग रहा है कि उसके शरीर का कुछ अंग बाहर की तरफ आने लग रहा है या नीचे प्रेशर फील कर रहे हैं, तो वो जाके अपने डॉक्टर से या यूरोलॉजिस्ट से, गायनेकोलॉजिस्ट से एक बार डिस्कस करें। एग्जामिनेशन करने से ही पता पड़ता है कि कुछ ऐसे प्रोलैप्स की स्थिति तो नहीं बन रही है। पेशाब का हिस्सा, पेशाब की थैली का हिस्सा अगर उसके साथ आ रहा है तो उसको बोलते हैं सिस्टोसील। गुदा के रास्ता, गुदा का हिस्सा अगर प्रोलैप्स के साथ आ रहा है तो उसको रेक्टोसील बोलते हैं। और ये बीमारी अगर ऐसी हो गई है तो ये हमारी मेडिकल ट्रीटमेंट से ठीक नहीं होती है, यानी कि ऐसी कोई दवाई नहीं है कि उन मांसपेशियों को दोबारा से वापस से वो कर दें। हमें इसको सर्जिकल करेक्शन करना पड़ता है। सर्जिकल करेक्शन करने का मतलब है कि कुछ ऐसी विधि या कुछ ऐसा करें जिससे कि ये वापस से अपनी जगह पे चले। इसके लिए हमें दो तरह के ऑपरेशन होते हैं। एक ऑपरेशन होते हैं जो कई बार हमें लेप्रोस्कोपी या दूरबीन विधि से, आजकल रोबोटिक विधि से पेट के अंदर से दूरबीन जाते हैं और उसको हम जो नीचे शरीर नीचे की तरफ खिसक गया है उसको वापस से पीछे लाके उसको हम टेप वगैरह लगाते हैं या उसको सपोर्ट देते हैं। और साथ में अगर पेशाब की थैली भी नीचे आ गई है और वो इससे नहीं खिंच के आ पा रही तो उसका ऑपरेशन वजाइनल रूट से करा जाता है, जो पेशाब की थैली को पुश करके उसको पीछे से सपोर्ट लगाया जाता है। इसी तरह से रेक्टोसील का है, यानी कि हमारे पास में तरीके अलग-अलग हैं, दूरबीन विधि से भी है, पर वजाइनल रूट से भी है, लेकिन ऑपरेशन इसमें काफ़ी हद तक सक्सेसफुल होते हैं और परेशानी को ख़त्म कर देते हैं, या उसके बाद में ये तकलीफ़ ख़त्म हो जाती है कि नीचे दोबारा। हाँ, कई बार ऐसा होता है स्थिति इतनी ज़्यादा ख़राब है कि थोड़ा बहुत माइल्ड रेजिडुअल प्रोलैप्स रह जाता है। ये बहुत ही रेयर चीज़ है, बट ऐसा कभी हो सकता है। अब एक बात और, ये तो बात हुई जब शरीर का आ रहा है, लेकिन कभी-कभी लेडीज़ में अगर किसी वजह से उनका यूट्रस निकलवाना पड़े, हिस्टेक्टमी हो जाए, बच्चेदानी निकल जाए, ये समस्या उसके बाद भी उत्पन्न हो सकती है। ज़्यादातर ओल्ड लेडीज़ में देखा गया है कि पोस्ट हिस्टेक्टमी प्रोलैप्स, उस समय बच्चेदानी तो नहीं है, लेकिन वो जो हिस्सा है वो हिस्सा ही पूरा का पूरा नीचे की तरफ बाहर झूलने लगता है। तब उस समय भी हमें यही सर्जिकल करेक्शन करना पड़ता है। हाँ, सर्जिकल करेक्शन चाहे यंग एज में हो चाहे ओल्ड एज में हो, ये हमें फ़ायदा देता है। लेकिन अगर कोई जल्दी अर्ली स्टेज में सर्जिकल करेक्शन या कोई भी करेक्शन लिया जाए तो वो हमेशा उसकी रिस्पॉन्स या उसकी रिजल्ट्स अच्छे होते हैं। अब हम एक तीसरी बात करेंगे, वो जो समस्या है उसको हम बोलते हैं fistula. Fistula का मतलब होता है लीकेज ऑफ यूरिन। ऐसा देखा गया है कभी-कभी नॉर्मल जैसे डिलीवरीज होती हैं वो प्रोलॉन्ग लेबर हो जाए, जिसकी वजह से जो बच्चे का जो पैदा होने वाला बच्चा है उसके सर का दबाव अगर यूट्रस की तरफ ज़्यादा रहे नीचे तो आसपास के हिस्सों हिस्सों पे भी रहता है। तो ये देखा गया है कि बच्चेदानी और पेशाब की थैली में काफ़ी क्लोज प्रॉक्सिमिटी होती है, तो ये प्रेशर की वजह से वो हिस्सा कुछ गल जाता है, जिससे वहाँ बन जाता है एक fistula, वेसिको वजाइनल fistula. तो उसमें क्या होता है, बाद में पेशाब जो है वो हमारी पीछे से शरीर के रास्ते या वजाइना के रास्ते से लीक करने लगती है। इसको बोलते हैं वेसिको वजाइनल fistula. इसके और भी कारण हो सकते हैं, ये तो मैंने बताया है during prolong labour, stressful labour उसमें, या कई बार क्या होता है गाँव में ध्यान नहीं दिया गया, वहाँ पे होम डिलीवरीज होती हैं जिसकी मात्रा जिसकी आजकल बहुत कम हो गई है क्योंकि मेडिकल फैसिलिटी गाँव तक या घरों तक पहुँच गई हैं। तो अगर समय पे लेडीज़ Hospital पहुँच जाती हैं तो ये चीज़ नहीं होती है। बट फिर भी कभी-कभी ऐसा देखा गया है, ये चीज़ें बहुत पहले बहुत ज़्यादा देखी गई थी जो काफ़ी सुधार आ गया है। वीवीएफ कभी-कभी आइट्रोजेनिक भी होता है। आइट्रोजेनिक मतलब किसी और सर्जरी के साथ में जब ऐसे कॉम्प्लिकेशन हो जाए जिसमें वेसिको वजाइनल fistula बन जाए, जैसे ऑपरेशन के दौरान अगर कुछ हिस्सा बहुत चिपका हुआ होता है, पेशाब की थैली अगर यूट्रस से चिपक रही हो तो उसको छुड़ाने में कभी-कभी वहाँ इंजरी हो जाती है। अब ये ऐसी चीज़ है कि fistula को रिपेयर अगर हम नहीं करेंगे तो वजाइको ये जो लीकेज है ठीक नहीं हो सकती। इस तरह से एक और लीकेज हो सकती है जिसको यूट्रो वजाइनल fistula बोलते हैं। इसमें जो लीकेज या इंजरी वो यूरेटर पे होती है। यूरेटर क्या है? जो किडनी से एक ट्यूब आती है जो bladder को जुड़ती है, पेशाब उससे ट्रांसमिट होती है, उसको यूरेटर बोलते हैं। इसकी इंजरी के कारण भी कभी-कभी यूरेट्रो वजाइनल fistula बन जाता है। बड़े-बड़े ऑपरेशंस में या अंदर कोई ऐसी बीमारी है जब यूरेटर काफ़ी चिपका हुआ है तो उस समय जब यूरेटर को छुड़ाने में या इसमें इनविजिबल या विजिबल इंजरी हो सकती है। इनविजिबल मतलब उस समय पता नहीं पड़ पाया, इंजरी हो गई, लेकिन जिसका चार पाँच दिन ऑपरेशन के बाद पता पड़ता है कि ऐसा कुछ हुआ है कि यूरिन लीक कर रही है वजाइना से, इसके इन्वेस्टिगेशंस कराए जाते हैं, कुछ जांच कराई जाती हैं, सीटी स्कैन होते हैं, उससे पता पड़ता है कि लीकेज है।
कहाँ से लीकेज है। दूरबीन से जांच करने में पता पड़ता है कि ये यूरेटर से लीकेज है या पेशाब की थैली से लीकेज है। और अगर ऐसी स्थिति उत्पन्न होती है तो इसका इलाज होता है। कभी-कभी अगर इमीडिएटली जानकारी मिल जाए कि कुछ ऐसी इंजरी हुई है तो उसको इमीडिएट रिपेयर भी कर सकते हैं, लेकिन अगर कुछ समय बीत जाए तो उस समय ये रिपेयर कुछ हफ्ते रुक के, चार से छः हफ्ते रुक के उसके बाद में रिपेयर होती है इनकी। दोनों का रिपेयर और दोनों के ऑपरेशन सक्सेसफुल हैं, लेकिन अगर कोई भी चीज़ है, सबसे पहले तो ये है कि इस चीज़ को डिस्कस करना या डॉक्टर तक पहुंचना। जब डॉक्टर तक पहुंचेंगे कुछ जांच होगी और उसके बाद में इस चीज़ का इलाज संभव है। तो ये आज हमने डिस्कस की थी कुछ ऐसी बीमारियां जो लेडीज़ में होती हैं और अगर ये उनको दबा के ना रखें, छुपा के ना रखें, समय पे इनका इलाज कराएं तो इलाज संभव है। हर चीज़ का इलाज दवाई नहीं होती है, लेकिन कभी-कभी हमें रिपेयर करने के लिए, ठीक करने के लिए सर्जरी करनी पड़ती है। और अगर सर्जरी समय पे हो जाए, सही तरीके से हो, तो लगभग वो पुराने जैसी स्थिति को हम बरकरार कर सकते हैं। नमस्कार, धन्यवाद।